हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel knitting lesson. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप जेंट्स स्वेटर, बच्चों के sweater, ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, frock और कुर्ती किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको नौ के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। नौ के मल्टीपल देखिए, नौ फंदे गिन लीजिए, फिर से नौ, फिर से नौ, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है, आठ सिलाइयों का डिज़ाइन है और सोलह सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी प्रोजेक्ट के लिए फंदे बढ़ाने हों तो आप उसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं इकतीस फंदे, नौ या सत्ताईस और उसमें चार फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई हुई है। डिज़ाइन की ये पहली सिलाई है, तो ध्यान दीजिएगा कि कैसे बनेगी। पहला फंदा उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए धागा अपनी तरफ है, एक और ये दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ ही रहे। इस फंदे को लेंगे और पलट के सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो फंदा हमने घटाया वो जाली से बढ़ा दिया। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक कर देंगे। फिर से पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, एक और ये दो। आगे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक कर देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक कर देंगे। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, लपेट कर इस तरह से एक जाली डाल देंगे और लास्ट के दो फंदे अब उल्टे बनाएंगे। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ इस डिजाइन में उल्टी ही बनेंगी, तो धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को ध्यान से देखिएगा, पहले वाले दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागे को पीछे करेंगे, ये जो जाली से बनाया हुआ फंदा है इसको सीधा बना देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक कर देंगे, तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। अब बीच में देखिए एक, दो और ये तीन फंदे सीधे। अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, ये जो जाली से बनाया हुआ फंदा है इसे सीधा बना देंगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के अब सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ है और दो फंदे का एक कर देंगे। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन, एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। धागे को फिर अपनी तरफ करेंगे, इस जाली वाले फंदे को सीधा बना देंगे, तो यहाँ फंदा बढ़ गया। फिर धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन, आगे की साइड से सिलाई डालकर इन दो फंदे का अब एक फंदा कर देंगे। धागा अपनी तरफ, जाली वाले फंदे को सीधा बना देंगे। धागा अपनी तरफ करके लास्ट के दो फंदे उल्टे। तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से, धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड। पांचवी सिलाई पर देखिए दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो। धागा पीछे करेंगे, देखिए अब एक और ये दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा बना देंगे, तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। अब एक फंदा सीधा, अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ, एक, दो और ये तीन। तो यहाँ भी जाली आ गई है। धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। अब एक फंदा सीधा, फिर से आगे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक करेंगे, धागे को अपनी तरफ ले आएंगे। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डालकर दो का एक, एक फंदा अब सीधा, एक और ये दो, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक और ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे और लास्ट के दो फंदे उल्टे बनाएंगे। अब आ जाइएगा इसकी उल्टी साइड पर और छठी सिलाई पर। उल्टी साइड की सिलाई को आप फिर से पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सातवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए एक, दो और ये तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कीजिए, इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक करेंगे। तो अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बीच में कोई भी फंदा नहीं बचा है, तो इस वाले फंदे को हम ऐसे ही सीधा बना देंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब बीच में देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, एक और ये दो, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। तो यहाँ पर बीच में कोई भी फंदा नहीं है, तो इस फंदे को हम ऐसे ही सीधा बना देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। तो यहाँ बीच में अब कोई भी फंदा नहीं है, तो इस फंदे को ऐसे ही सीधा बुन देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, लास्ट में देखिए एक, दो और ये तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करके ये दो फंदे उल्टे। सात सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। आठवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए।
आठ सिलाइयाँ फ्रेंड डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं। इन्हीं आठ सिलाइयों को हमें रिपीट करना है, सिर्फ इसकी जगह चेंज हो जाएगी। जो जाली डिजाइन यहाँ पर बनाया गया है वो इन दो फंदे के बीच में शुरू हो जाएगा। तो नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है, इस पर ध्यान दीजिएगा। पहले दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे कीजिए। अब एक, दो और ये तीन फंदे सीधे। अब देखिए ये जाली वाला फंदा और ये सीधा, आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। तो देखिए इन दोनों के बीच में एक जाली आ गई है। अब बीच में पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जाली और ये फंदा आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस वाले फंदे को लेंगे और पलट के इसको सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो देखिए इन दोनों फंदे के बीच में जाली शुरू हो गई। अब पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये और ये आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर जाली से फंदा बढ़ गया। और लास्ट में देखिए एक, दो और ये तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये दो फंदे उल्टे। नौ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। दसवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। ग्यारहवीं सिलाई को देखिए, पहले दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे करेंगे। अब दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। अब एक, दो, आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ, जाली वाले फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहाँ जाली आ गई। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डालकर यहाँ दो का एक फंदा कर देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, जाली वाले फंदे को सीधा बना देंगे तो यहाँ जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब एक और दो आगे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ जाली वाले फंदे को सीधा बना देंगे तो फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक। अब दो फंदे सीधे और लास्ट वाले दो फंदे उल्टे। ग्यारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। तेरहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। तेरहवीं सिलाई पर देखिए दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे, एक फंदा भी ये सीधा। अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ, एक दो और ये तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक करेंगे। अब बीच में एक फंदा सीधा आएगा। फिर ये वाले जो दो फंदे हैं आगे से सिलाई डालकर इन दो का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, पीछे से सिलाई डालकर दो का एक, एक फंदा सीधा, आगे से सिलाई डाल के यहाँ पर दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ, फिर तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे और दो का एक बना देंगे पीछे की साइड से सिलाई डालकर। अब एक फंदा सीधा और लास्ट के दो फंदे उल्टे। तेरह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। चौदहवीं सिलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ करके पूरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। चौदह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। पंद्रहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। पंद्रहवीं सिलाई पर देखिए दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे करेंगे, देखिए एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डालकर इन दो का एक फंदा कर देंगे। तो यहाँ से सीधे फंदे सारे खत्म हो गए। धागा अपनी तरफ, अब पांच सीधे, एक दो तीन चार और ये पाँच। धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ बीच में अब कोई भी फंदा नहीं है, तो इस फंदे को हम ऐसे ही सीधा बुन देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार और ये पाँच। धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। अब यहाँ भी कोई फंदा सीधा नहीं है, तो इसको हम ऐसे ही सीधा बुन देंगे। धागा अपनी तरफ, अब देखिए एक दो तीन, चार और ये पाँच फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ ले आएंगे। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे और पीछे से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। तो यहाँ से भी सीधे फंदे खत्म हो गए। धागा अपनी तरफ करके लास्ट के दो फंदे उल्टे। पंद्रह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। सोलहवीं सिलाई उल्टी साइड से आप धागा अपनी तरफ करके पूरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स सोलह सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं सोलह सोलह सिलाइयों को आगे आगे रिपीट करते जाना है। इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग आपको फिर से बता देती हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो नेक्स्ट बार की ये पहली सिलाई है, ध्यान दीजिएगा। दो फंदे इसके उल्टे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ ही रहे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, एक और ये दो। पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ है और यहाँ दो का एक कर देंगे। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए ये वाला फंदा और ये जाली वाला, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का यहाँ एक कर देंगे। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जाली और ये फंदा आगे की साइड से सिलाई डालकर दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा करेंगे, पीछे की साइड से सिलाई डालकर दो फंदे का एक कर देंगे। देखिए इनके बीच में जाली आ गई है। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ये जाली और ये फंदा आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ लपेट कर जाली डाल देंगे और लास्ट के दो फंदे उल्टे। इस तरह से ये इसकी यहाँ पर नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। जब आप बार बार इन्हीं सोलह सोलह सिलाइयों को रिपीट करेंगे तो आपका ये सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.